इस वीडियो में मैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को कवर करने वाला हूँ। चूँकि बहुत से लोगों में blood sugar problems, diabetes, pre diabetes और insulin रेजिस्टेंस का मसला, तो मुझे ये apple cider vinegar पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो कवर करनी थी। अगर आप apple cider vinegar नहीं इस्तेमाल करते तो इसे ज़रूर अपनी diet में शामिल करें, क्योंकि keto और इंटरमिटेंट fasting के अलावा भी कुछ और चीज़ें हैं जिनसे blood sugar बेहतर हो सकती है और आज की वीडियो में मैं इसी पर बात करूँगा। इसमें जो एसिड है वो है acetic acid और ये एक high potency anti glycemic compound है। मतलब जो blood sugar बढ़ती है खाना खाने के बाद, ये इसकी स्पाइक को रोकता है, शुगर ज़्यादा बढ़ने से रोकता है। और keto diet भी मैं इसीलिए रेकमेंड करता हूँ। लेकिन अगर आप keto diet पे नहीं है और apple cider vinegar खाने के साथ लेते हैं तो ये खाने में मौजूद चीज़ों को बफर करके इनका जो इफेक्ट है glycemic index पे, इस इफेक्ट को कम करता है, जिससे blood sugar और insulin स्टेबल रहती है। इसी तरह अगर राइस खा रहे हैं और इसमें अगर apple cider vinegar ऐड कर लेते हैं, राइस मैं रेकमेंड नहीं करता हूँ, लेकिन इस विनेगर एडिशन से आप 35% तक इन चावलों के glycemic index को कम कर सकते हैं। मतलब 35% तक शुगर जो है वो कम बढ़ेगी, जो कि बहुत हैरान कुन बात है। अब इन स्टडीज़ का लिंक मैं इस वीडियो के नीचे भी डाल दूंगा। इसी तरह अगर आप आलू खाते वक्त इसमें apple cider vinegar शामिल करते हैं तो आप 43% तक इनका glycemic index कम कर सकते हैं। अगर आप वाइट ब्रेड खाते हैं नाश्ते में, जो अगेन मैं बिल्कुल रेकमेंड नहीं करता हूँ, तो apple cider vinegar से आप खाने के बाद होने वाली insulin और शुगर स्पाइक को बहुत हद तक कम कर सकते हैं। अगर आप सीरियल खा रहे हैं, साथ में ऑरेंज जूस है और apple cider vinegar capsules और टैबलेट फॉर्म में भी आता है, तो अगर साथ में ये ऐड कर लें तो इससे आपको डेफिनेटली ब्लड glucose और insulin के बढ़े हुए लेवल को कंट्रोल करने में मदद मिलेगी। इसी तरह कुछ और स्टडीज़ भी हैं। एक में सैंडविच के साथ अगर आप apple cider vinegar लेते हैं तो इससे 31% तक इस सैंडविच का glycemic index कम हो जाता है और डेफिनेटली अगर आप लो कार्ब diet पे और fasting भी कर रहे हैं तो ये बड़ा इफेक्टिव हो जाएगा, रिजल्ट मजीद बेहतर हो जाएगा। जब भी ब्लड में glucose कम होता है तो आप insulin के बढ़ने को भी रोक रहे होते हैं। Insulin आती ही इस glucose को ठिकाने लगाने के लिए, तो यहाँ पे जब insulin कम बनेगी तो बॉडी ऑटोमेटिकली फ्यूल के लिए फैट को इस्तेमाल करने लगेगी, जिससे liver फैट कम होगा, ओवरऑल फैट लॉस होगा, आप वेट लूज करेंगे। मे बी बहुत ज़्यादा ना करें, लेकिन इसका कंपाउंड इफेक्ट अगर आप देखें कुछ महीनों बाद तो सिर्फ blood sugar level normal रहने से आपको डेफिनेटली वेट लॉस में मदद मिलेगी, भूख कम लगेगी क्योंकि insulin कम बनेगी, cravings कम होंगी, ख़ास तौर पे मीठा जो कभी कभार दिल करता, आपके डिसिप्लिन की वजह से cravings कम हो जाएंगी। अब apple cider vinegar की कौन सी टाइप आप ले सकते हैं, पहले भी मैं कुछ वीडियोस apple cider vinegar पे बना चुका हूँ। कुछ लोग ब्रैग ब्रांड का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन मुझे अभी मार्केट में ओरिजिनल ब्रैग नहीं मिला और टेस्ट में वाज़ेह फ़र्क होता है जब आप खुद पाकिस्तान से बाहर ट्रैवल करते हैं और वहाँ मार्केट में जो सेम प्रोडक्ट जब आप ख़रीदते हैं तो साफ पता चल रहा होता है कि यहाँ जो ब्रैग हमें बेचा जा रहा है पाकिस्तान में ये फेक है। तो किसी मार्ट से ना लें, इंटरनेशनल ब्रांड्स तो बिल्कुल ना ख़रीदें पाकिस्तान में, 90% फेक हैं, लेबल्स चेंज कर दिए जाते हैं। लोकल कुछ लोग organic apple cider vinegar बेच रहे हैं। इसमें जो आपने चीज़ पूछनी है इस वेंडर से वो ये कि प्रोसेस्ड और रिफाइंड ना हो, Raw और Unfiltered apple cider vinegar आपने ख़रीदना, क्योंकि unfiltered में बैक्टीरिया और एंजाइम्स अपनी असली हालत में महफूज होते हैं। या अगर आप खुद बना सकते हैं तो घर में बनाएं, बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड सा प्रोसेस है इसका। तो अगर आपकी मेडिकल हिस्ट्री में insulin रेजिस्टेंस है या कुछ लोगों में dawn phenomenon होता है, सो के उठने के बाद सुबह के वक्त blood sugar बढ़ी होती है, चाहे पिछला दिन आपने बहुत परहेज से गुजारा है, ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट्स या मीठी चीज़ें नहीं भी खाई हैं, तब भी जब सो के उठते हैं तो blood sugar बढ़ी होती है। ये इसलिए होता है कि liver हाइपर एक्टिव हो जाता है, ज़्यादा शुगर बनाने लगता है, इसे ग्लूकोनियोजेनेसिस कहते हैं। तो अक्सर सवाल आता है, लोग परेशान होते हैं कि इस शुगर को कैसे कम करें, ख़ास तौर पे सुबह के वक्त। तो ये बहुत आसान है, आप सोने से पहले दो चम्मच apple cider vinegar लें, इसे ढाई सौ एम एल पानी में मिक्स करें और दो चम्मच तकरीबन दस ग्राम के बराबर होता है, और इसे पी लें। पानी में हल ज़रूर करें इसे। तीन से चार दिन में ही आप एक बड़ा फ़र्क देखेंगे और इस रूटीन को ऑन एंड ऑफ जारी रखें। इसका फ़ायदा ये होगा कि जो सुबह में high blood sugar का मसला है ये ख़त्म हो जाएगा। और दूसरा तरीका जो मैं रेकमेंड करूँगा वो ये कि इसे जब खाना खाने लगें तो इसे पानी में मिक्स करके आप खाने से पहले भी लें, दिन में किसी भी वक्त जब आप खाना खा रहे हैं। और चूंकि ये एसिडिक होता है इसीलिए आपने पानी में मिला के पीना और पीते वक्त स्ट्रॉ का इस्तेमाल करें ताकि ये दांतों को नुकसान ना पहुँचाए। अब और भी चीज़ें जो blood sugar को स्टेबल करती, कीटोजेनिक diet और इंटरमिटेंट fasting, इसके अलावा हेल्दी फैट्स और फाइबर भी blood sugar स्पाइक को रोकता है, तो इन्हें अपनी diet में ज़रूर शामिल करें। इस पर मैं आने वाली वीडियोस में मज़ीद बात करूंगा। अपना ख्याल रखिए, आपसे मुलाकात होती है नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।